सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? सो, आज मैं आपके लिए लाई हूँ मक्के की रोटी। इसे बनाना तो आसान है बट कई लोग कहते हैं कि मैम ये टूट जाती है। सो, आज मैं आपके साथ एक सिंपल सी ट्रिक के साथ इसे शेयर करूंगी कि आप इसे किस तरह से बनाएं ताकि आपकी ये रोटी टूटे भी ना और इसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आप इंजॉय कर सकें। तो देर ना करते हुए चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो मक्के की रोटी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो कप मक्के का आटा ले लिया है, जिसे मैंने बिल्कुल अच्छी तरह से छान कर तैयार किया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच नमक का। साथ ही इसमें थोड़ा सा मॉइस्ट रह सके इसकी वजह से यहाँ पे मैं एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल का स्टार्टिंग में ऐड करूँगी। उसके बाद हमें क्या करना है, इन सारी चीज़ों को हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि नमक और ऑयल बहुत अच्छी तरह से आटे के साथ रच जाएं। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बड़ा ग्लास पानी का ले लिया है। धीरे धीरे करके हम इसमें पानी ऐड करना शुरू करेंगे। पानी जो हो वो रूम टेम्परेचर पे ही हो, गर्म पानी का इस्तेमाल हमें यहाँ पर नहीं करना है और एक साथ पूरा पानी नहीं डालना है। धीरे धीरे करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे, क्योंकि ये जो आटा हमें तैयार करना है ये पूड़ी के आटे की तरह होना चाहिए, जो सॉफ्ट भी हो और थोड़ा सा टाइट भी हो। इसकी वजह से हम इसमें धीरे धीरे करके पानी ऐड करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, दो कप आटे को गूंथने के लिए मुझे यहाँ पर पूरा पूरा पौने ग्लास पानी की नीड लगी थी। हो सकता है आपको पानी की क्वांटिटी थोड़ी कम या थोड़ी ज़्यादा लग सके, क्योंकि कई बार जो आटा हम पिसवा कर मार्केट से तैयार करते हैं, कई लोग बिल्कुल बारीक पीस लेते हैं, कई लोग थोड़ा सा हल्का दरदरा पीसते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग पानी का जो रेशो है वो कम ज़्यादा हो सकता है। मैंने यहाँ पर पौने ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है, आपको एक ग्लास पानी की भी ज़रूरत लग सकती है। अब धीरे धीरे करके मैंने इसे अच्छी तरह से गूंथ कर तैयार कर लिया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये बहुत अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब इसे थोड़ा सा मुलायम करने के लिए मैं क्या करूंगी, हमने स्टार्टिंग में एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल का डाला था। अब जब आटा अच्छी तरह से हम गूंथ लेंगे उसके बाद हम इसमें दो से तीन बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल के डालेंगे और इसे मसलेंगे। तब तक मसलेंगे जब तक ये काफ़ी अच्छा सा मुलायम ना हो जाए। लास्ट में ऑयल डालने का बेनिफिट होता है, आटा काफ़ी अच्छे से मुलायम बन के सेट होता है। तो आप देख पा रहे हैं दो से तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें ऑयल के ऐड किए और इस तरह से हम इसे मसल मसल कर रेडी करेंगे। जब हम आटे को अच्छी तरह से मसल कर रेडी कर लेंगे, आप देख पा रहे हैं मैंने थोड़ा टाइट सा आटा लगाकर तैयार किया है, बिल्कुल रोटी के आटे जैसा सॉफ्ट नहीं करेंगे इसे, थोड़ा सा टाइट सा लगाकर तैयार करेंगे, जैसा पूरी का आटा होता है बिल्कुल वैसा। देख पा रहे हैं आपको गूंथने से ही पता लग रहा होगा कि मैंने बहुत ज़्यादा सॉफ्ट आटा नहीं गूंथा है। अब इसे हम कवर करके कम से कम आधा घंटा छोड़ देंगे ताकि ये सेट हो जाए।
अब फ्रेंड्स आधा घंटा हो चुका है। अब मैं इसे थोड़ा सा मसल लेती हूँ। अब ये थोड़ा सा मुलायम सी फीलिंग हो रही है कि थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो चुका है। अब इसके बाद हम इसकी लोइयाँ बनाकर तैयार करेंगे। जितनी हम रोटी की लोई बनाते हैं उतनी ही रोटी बना, लोई बनाएंगे। बहुत ज़्यादा लोई हम इसकी बनाकर तैयार नहीं करेंगे। साइज़ हम बिल्कुल उतनी ही रखेंगे। इस तरह से आप गोल कीजिएगा और ध्यान दीजिएगा इस तरह अच्छी तरह से गोल कीजिएगा, इसमें क्रैक्स ना रहें। ये देख रहे हैं, क्रैक फ्री बॉल हमें बनाकर तैयार करने हैं। इस आटे में जितने भी बॉल्स पॉसिबल होंगे वो मैं सभी बनाकर तैयार कर लेती हूँ। बस ध्यान दीजिएगा इनमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए, क्रैक फ्री बॉल हमें बनाकर तैयार करना है इसका। तो दो कप आटे में छः से सात बॉल्स बनाकर मैंने इसकी तैयार कर लिए हैं। अब उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे जो हमारी सबसे इम्पॉर्टेंट ट्रिक है। लाइक जब भी हम मक्के का आटा या दूसरा चावल की रोटी या ऐसी कोई भी चीज़ बनाते हैं वो हमेशा टूट जाती है, इसकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। इसलिए मैं इस तरह से फॉइल पेपर का यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए, जिस पे भी आप रोटी बनाकर तैयार करते हैं उस पे हम अच्छी तरह से फॉइल पेपर को कवर करेंगे। सो ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से फॉइल पेपर का जो ऑपोजिट साइड है, शाइनी साइड, उससे इसे कवर कर लिया है। फॉइल पेपर से क्या होता है, जो रोटियां हैं वो स्टैंड पे चिपकती बिल्कुल नहीं है और जल्दी से छूट जाती हैं और काफ़ी अच्छे से गोल बनकर तैयार होती हैं। तो आप जो भी रोटी कभी भी बनाएं, मक्के की रोटी या बाजरे की या चावल की, ये ट्रिक उसमें ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, आपकी रोटियां टूटेंगी भी नहीं और बहुत अच्छी तरह से बनकर तैयार होंगी। इस तरह की रोटियां बनाने में दो ही चीज़ों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। एक तो आपने आटा बहुत अच्छा लगाकर तैयार किया हो, दूसरी बात ये हमारी फॉइल पेपर वाली ट्रिक। तो अब आप देखिए, मैंने इस तरह से फॉइल पेपर के ऊपर थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा दिया। पहले उस बॉल को मैं हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से हम उसे प्रेस कर रहे हैं। अब उसे हम बेलना शुरू करेंगे हल्के हाथों से, बिल्कुल हल्के हाथों से। आप देख रहे हैं फॉइल पेपर की वजह से मैं बड़ी आसानी से इसे टर्न कर पा रही हूँ। जिस तरह हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसी फीलिंग आएगी आपको और आपका रोटियां बिल्कुल टूटेंगी भी नहीं। अब हमारी रोटी बिल्कुल सेट हो चुकी है। सो अब यहाँ पर मैंने एक तवा गरम कर लिया है। तवा बहुत ज़्यादा नहीं गरम करना, मीडियम मीडियम हमें गरम करना है। और उसके बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। और उसके बाद हमने जो मक्के की रोटी बनाकर तैयार की है वो हम इसमें डालेंगे। मीडियम फ्लेम पर लगातार हम इसे टर्न करते हुए पकाएंगे। एक बार रोटी बेलकर अच्छी तरह से तैयार हो जाए तो उसे पकाना बड़ा आसान हो जाता है। अब आप देखिए, इसे जल्दी से टर्न नहीं करना है। जब हम तवे पे एक साइड से इसे डालेंगे ना, तो जो नीचे वाला सरफेस है वो बहुत अच्छी तरह से पक चुका हो तभी टर्न कीजिएगा, वरना अगर आप जल्दी से टर्न करेंगे तो ये टूटने के चांसेस फिर भी हो जाते हैं। सो अब हम दोनों साइड से अच्छी तरह से पकने देंगे, मतलब थोड़ी थोड़ी स्पेस के बाद हम इसे टर्न करेंगे। सडनली जैसे रोटी को टर्न करते हैं ना, सडनली वैसे टर्न नहीं करना है हमें। एक साइड से अच्छी तरह से पक जाए उसके बाद हम इसे दूसरी साइड से पकाएंगे।
ये देखिए, मीडियम फ्लेम पर ही मैंने इसे पकाया है, थोड़ा सा ऑयल लगाती रही हूँ बीच बीच में। और अभी अच्छी तरह से इस पर ब्राउन स्पॉट आ चुके हैं, ये अच्छी तरह से सिक चुकी है। सो मक्के की रोटी है तो थोड़ा सा इसमें देसी घी हो जाए तो इसका स्वाद बहुत बढ़ जाता है। तो जब आप देखें कि ये कॉर्नर से अच्छी तरह से पक चुकी है, ब्राउन स्पॉट आ चुके हैं, सो बिल्कुल थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच हम इसमें देसी घी लगाकर स्प्रेड करेंगे और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। मैंने Sarson ka saag की रेसिपी भी शेयर की है, उसके साथ आप इसे एंजॉय कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा।
सो, देखा आपने हमने कितने बेसिक से एक ही तरीके से एक ट्रिक के साथ ये मक्के की रोटी को बिल्कुल गोल और बिना टूटी हुई बनाया है। इसी ट्रिक को आप चावल के आटे में या मतलब और भी किसी भी तरह की रोटी में आप यूज़ कर सकते हैं ताकि वो रोटी टूटे ना और बहुत अच्छी तरह से बन सके। सो अगर आपको मेरी ये ट्रिक और मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल जाए और आप सबसे पहले कमेंट कर दें और सबसे पहले शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए बाय।